नमस्कार, nirman IAS में आपका स्वागत है। आज हमारी चर्चा का विषय है दिव्यांग व्यक्तियों के लिए मानवाधिकार, इंडिगो एयरलाइन विवाद। रांची एयरपोर्ट पर एक दिव्यांग बच्चे और उसके माता-पिता को विमान में चढ़ने से रोके जाने का मामला सुर्खियों में है। दरअसल इंडिगो एयरलाइंस के कर्मियों के द्वारा रांची से हैदराबाद जा रहे एक विमान पर एक दिव्यांग बच्चे और उसके माता-पिता को इसलिए रोक दिया गया क्योंकि कर्मचारियों का मानना था कि बच्चा घबराया हुआ है और वह अन्य यात्रियों के लिए खतरा है। इस मुद्दे को लेकर दिव्यांग और विशेष जरूरतों वाले व्यक्तियों के मूल अधिकारों और मानवीय गरिमा को लेकर मुद्दा गर्म हो गया। एयरपोर्ट के यात्रियों द्वारा इंडिगो के कर्मचारियों के इस व्यवहार का विरोध किया गया। इसको लेकर सरकार ने संज्ञान लिया और नागरिक व उड्डयन मंत्री ने कार्रवाई की बात कही है। नागरिक व उड्डयन निदेशालय के द्वारा इस मामले की जांच के लिए तीन सदस्यीय दल का गठन किया गया है। साथ ही राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग ने इस मामले में संज्ञान लेते हुए इंडिगो के खिलाफ कार्रवाई की बात कही है। हालांकि इंडिगो की ओर से जारी बयान में माफी मांगी गई है। वह यह कहा गया है कि हमारे क्रू और एयरपोर्ट स्टाफ को स्पेशल नीड वाले पैसेंजरों को संवेदनशीलता के साथ सर्विस देने के लिए प्रशिक्षित किया गया है। इसके बावजूद यह दुर्भाग्यपूर्ण घटना घटी है। इस घटना के साथ ही एक बार पुनः यह मुद्दा उठ गया है कि हमारे समाज में क्या दिव्यांग व्यक्तियों को बराबर का दर्जा प्राप्त होता है? क्या उन्हें उनके पास उतने ही अवसर हैं जितने एक आम व्यक्ति को है? हालांकि सरकार के द्वारा दिव्यांग लोगों के अधिकारों की रक्षा के लिए अनेक कानून बनाए गए हैं, जैसे दिव्यांगजन अधिकार अधिनियम 2016। दिव्यांगजन अधिकार अधिनियम 2016 ने वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे के दिव्यांगजन अधिकार अधिनियम का स्थान लिया था। इस अधिनियम में दिव्यांगता को एक विकसित और गतिशील अवधारणा के आधार पर परिभाषित किया गया है और दिव्यांगता के मौजूद प्रकारों को सात से बढ़ाकर 21 कर दिया गया है। इसके अलावा केंद्र सरकार को यह अधिकार दिया गया है कि वह दिव्यांगता के प्रकारों को और अधिक बढ़ा सकती है। अधिनियम के तहत बेंचमार्क विकलांगता से पीड़ित 6 से 18 वर्ष तक के बच्चों के लिए निःशुल्क शिक्षा की व्यवस्था की गई है। बेंचमार्क विकलांगता से अभिप्राय उन लोगों से है जो कम से कम 40% विकलांगता से प्रभावित हैं। अधिनियम के प्रावधानों के तहत दिव्यांग व्यक्तियों को वित्तीय सहायता प्रदान करने के लिए एक अलग राष्ट्रीय तथा राज्य कोष बनाया जाएगा। इसके अलावा इस अधिनियम में यह प्रावधान है कि यदि सार्वजनिक स्थानों पर दिव्यांगों को अपमानित किया जाता है या धमकी दी जाती है तो ऐसे व्यक्ति को 6 महीने से लेकर 5 साल तक की सजा का प्रावधान है। इसके साथ ही किसी भी दिव्यांग को सार्वजनिक स्थल में जाने से नहीं रोका जा सकता है। नागरिक व उड्डयन मंत्रालय के द्वारा दिव्यांगों को लेकर दिशा निर्देश जारी किए गए थे। इन नियमों का पालन नागरिक व उड्डयन महानिदेशालय कराता है। इस गाइडलाइन के अनुसार एयरलाइंस के लिए यह आवश्यक है कि वह नए कर्मचारियों को दिव्यांग यात्रियों के प्रति उचित व्यवहार का प्रशिक्षण सुनिश्चित करें।
एयरपोर्ट ऑपरेटर को यह ध्यान रखना होगा कि दिव्यांग लोगों की जांच के दौरान उनकी निजता और सम्मान सुनिश्चित रहे। कृत्रिम अंगों की जांच के समय सुरक्षा बलों को अतिरिक्त सावधानी बरतनी चाहिए। अति संवेदनशील मामलों में ही कृत्रिम अंगों को उतारने के लिए कहा जा सकता है और इसके लिए सुरक्षा कर्मियों को कारण बताना होगा। यात्रा से करीब 48 घंटे पहले दिव्यांगों को एयरलाइन को अपनी जरूरतों के बारे में बताना होगा। विमान में लाने व ले जाने के लिए व्हील चेयर की सुविधा होनी चाहिए। दिव्यांग और वरिष्ठ नागरिक एयरपोर्ट टर्मिनल से बोर्डिंग गेट तक स्वचालित वाहन की मांग कर सकते हैं। धन्यवाद।